नमस्कार, आप देख रहे हैं द भारत खबर। This news is sponsored by Spicy Lamhe. Delhi excise policy case में राउज एवेन्यू कोर्ट ने दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम और आप नेता मनीष सिसोदिया को जमानत दे दी है। कोर्ट ने सिसोदिया को तीन दिन की अंतरिम जमानत दी है। उन्हें ये जमानत तेरह से पंद्रह फरवरी तक लखनऊ में अपनी भतीजी की शादी समारोह में शामिल होने के लिए मिली है। दरअसल सिसोदिया एक्साइज पॉलिसी केस में तिहाड़ जेल में बंद है। इससे पहले वो बीते 11 नवंबर को अपनी पत्नी सीमा से मिलने गए थे। उस दौरान सीमा की तबीयत खराब थी। दिल्ली की कोर्ट ने उन्हें 11 नवंबर को सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक अपनी पत्नी से मिलने की इजाजत दी थी। ताजा मामला सिसोदिया की भतीजी की शादी से जुड़ा है। 14 फरवरी को उनकी भतीजी की शादी है, जिसके लिए सिसोदिया ने जमानत मांगी थी। हालांकि कोर्ट ने उन्हें राहत देते हुए भतीजी की शादी में शामिल होने की इजाजत दे दी है। मनीष सिसोदिया को बीते साल 26 फरवरी को सीबीआई ने गिरफ्तार किया था। ये गिरफ्तारी कथित शराब घोटाले से जुड़े मामले में हुई थी। आपको बता दें कि इससे पहले दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने अयोध्या में रामलला के दर्शन किए। केजरीवाल के साथ पंजाब के सीएम भगवंत मान भी मौजूद थे। दोनों नेता पत्नी और परिवार के सदस्यों को लेकर पहुंचे थे। केजरीवाल मान परिवार के साथ राम मंदिर में करीब सवा घंटे तक रहे। बाद में मीडिया से बातचीत करते हुए केजरीवाल ने राम मंदिर की भव्यता की तारीफ भी की।
आज मैं अपने परिवार के साथ, भगवंत मान साहब अपने परिवार के साथ अयोध्या जी में रामलला जी के दर्शन करने के लिए आए। मेरे साथ मेरी पत्नी, मेरे माता-पिता, मान साहब के साथ उनकी पत्नी, उनकी माताजी, हम सब लोगों को आज दर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और अंदर रामलला जी के दर्शन करके एक असीम शांति का अनुभव हुआ। बहुत अच्छा लगा, उसका वर्णन नहीं किया जा सकता। ये पूरे देश के लिए, पूरे समाज के लिए, पूरे विश्व के लिए बहुत सौभाग्य की बात है कि इतना भव्य और अच्छा सुंदर मंदिर बन के तैयार हुआ है और डेली लाखों लोग दर्शन करने के लिए आ रहे हैं। आ, उनकी आस्था देख के दिल गदगद हो जाता है और मैंने भगवान से प्रार्थना की सबकी सुख शांति के लिए, आ, सबके स्वास्थ्य के लिए और भारत देश बहुत तरक्की करे।
आप देख रहे हैं द भारत खबर। हमारी बाकी खबरों के अपडेट्स पाने के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। नमस्कार।